दोस्तो आज हम जिस जगा का वीडियो आपको दिखा रहे हैं वो जगा एमदावाद की एक पैचान बन चुकी है ये जगा इतनी साफ और सुन्दर है कि इसको देखकर आप भी अपनी आखों पर यकिन नहीं कर पाओगे एमदावाद के इस खुब सुरत नजारे का नाम है साबरमती रिवर्फरंड यहाँ पर फ्रावर पार्क भी बनाया गया है और यहाँ पर कई सारी एडवेंचरस एक्टिविटी भी होती रहती है आज के इस वीडियो में मैं आपको साबरमती रिवर फ्रंट पर जो फूट ओर ब्रीज बनाया जा रहा है उसके बारे में बताऊंगा तो बने रहिएगा वीडियो के अन्तख और लीजिये पूरी जानकारी फूट ओर ब्रीज के बारे में जिसको पेड़ेश्ट्रेंड ब्रीज के नामसे भी जाना जाता है दोस्तो ये फुटोवर ब्रीज साबरमती रिवर फ्रंट पर एलिस ब्रीज और सर्दार ब्रीज के बीच बनाया जा रहा है ये ब्रीज पर सिर्फ चलने वाले लोग ही जा सकेंगे यहाँ पर कोई भी अपना वेहिकल लेकर नहीं जा पाएगा इस ब्रीज पर लोग चलने का पूरा अनन ले पाएगे ये ब्रीज बनने का काम पूरी स्पीड से हो रहा है और ये देखते हुए लग रहा है कि अगले साल तक ये ब्रीज बन कर तयार भी हो जाएगा ब्रीज के बारे में अनोखी बात ये है कि ये ब्रीज सिर्फ चार सपोर्ट पर तयार हो रहा है और इसको बनाने का खर्चा एक अंदाथ से 60 करोड जितना हो सकता है दोस्तों ये ब्रीज की डिजाइन काफी खूब सुरत है और इसकी डिजाइन बनाने का काम मुंबई आई आई टी ने किया हुआ है एमदाबाद में चलने के शौकिंग लोगों के लिए ये पहला ऐसा ब्रीज होगा जिस पर बैटने के लिए अलग से सीट हाउस बनाया जाएगा SGVP होस्पिटल के बाजू में जो मल्टी लेवल पार्किंग बनाया जा रहा है वहाँ से स्काइवॉक के थूँ इस ब्रीज पर जाया जाएगा ये सब बन जाने के बाद यहां का नजारा और भी खूबसरत लगने लगेगा दोस्तो साबरमती रिवर्फरंट पर हर साल जैनुरी महिने में फ्लावर शो और काइट फ्लाइंग जैसे फेस्टिवल मनाये जाते हैं जिसके वीडियो मैं आपको आई बटन में दे दूँगा और आप वो सब वीडियो भी ज़रूर देखना दोस्तो आप अगर एमदाद में गुमने आते हो तो साबरमती रिवर्फरंट पर्क ज़रूर देखना यकीन मानिये आपको बहुत अच्छा लगेगा उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारा वीडियो पसंद आये होगा तो इसको लाइक ज़रू करना और अपने दोस्तों और रिष्टेदारों में शेर ज़रू करना आप हमारी चैनल पे पहली बार आये हो तो सब्सक्राइब ज़रू करना और बाजू में दिया हुआ बैल आइकन ज़रूर दबाना ताकि हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे मिलते हैं नेक्स टाइम ऐसे ही और एक वीडियो के साथ तब तक के लिए हमारी चैनल के और भी वीडियो देखते रहेगा जै हीन जै भारत वंदे मातरम